नमस्ते दोस्तों, मेरे किचन की दुनिया Desi Flavours by Arushi में आपका स्वागत है। आद्रा नक्षत्र चल रहा है और हमारे बिहार में इस नक्षत्र में खीर बनाया जाता है जो कि अलग तरीके से बनाया जाता है। तो आज मैं उसी की रेसिपी लेके आई हूँ, तो रेसिपी ध्यान से देखिएगा। इसको बनाने के लिए हमें दो पैकेट दूध, कहने का मतलब मैंने एक लीटर दूध लिया है। दूध को अच्छे से गर्म कर लिया है। गर्म हो जाने के बाद इसमें तेज़पत्ता और इलायची इस तरीके से हमें तोड़ के डाल देने हैं। तेज़पत्ता इलायची डालने के बाद इसको हम अच्छे से चम्मच से मिक्स कर ले। अब इसमें हमें चावल डालना है। तो खीर बनाने के लिए चावल मैंने पहले ही ले लिया, लेकिन मैंने चावल को धोया नहीं। आप धोए तो बिल्कुल नहीं, आप इसको कपड़े से पोंछ के साफ़ कर ले तब इसको डायरेक्ट डाल दे। एक लीटर दूध के लिए मैंने यहाँ पे एक कप चावल लिया है। चावल डालने के बाद से हम इसको अच्छे से मिक्स कर ले। अब इसमें हम संग संग एक चम्मच घी डाल दें। घी इसलिए डालें ताकि चावल जो है नीचे पकड़े नहीं। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच घी डाल दी। घी डालने के बाद से अब मीडियम फ्लेम पे हम चावल को पकने दें। बीच बीच में बस आप इसको चेक करते रहिएगा ताकि ये नीचे पकड़े नहीं। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने दस से पंद्रह मिनट पकने दिया है। तब पंद्रह मिनट पूरे हो जाने के बाद से मैंने चम्मच से चेक किया है, अभी पका नहीं है, थोड़ा और पकेगा। तो बस इसी तरीके से आप चेक करते रहिए। तो टाइम पूरा हो जाने के बाद से मैंने फिर से इसको देख लिया है। तो ये देखिए ये पक चुका है। अब चलिए इसमें हम एक थोड़ा सा किशमिश बारीक काट के डालेंगे और काजू को भी हम बारीक काट के डाल देंगे। काजू किशमिश डालने के बाद से इसको हम थोड़ा देर पकने देंगे। अब इसमें मीठे के लिए हमें क्या डालना है मैं बता देती हूँ। खास इसलिए ये खीर होती है क्योंकि इसमें चीनी नहीं डाला जाता है। इसमें मीठे के लिए हम क्या यूज करेंगे, इसमें मीठे के लिए हम मिश्री यूज करेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने मिश्री ले लिया है, छोटे छोटे टुकड़े वाले जो मिश्री होते हैं मैंने वही लिया है। मिश्री को हम डाल देंगे। मिश्री डाल देने के बाद से इसको हम थोड़ा देर तक पकाएं ताकि मिश्री अच्छे से गल जाए। अब यहाँ पे मैंने क्या किया है, दो छोटी चम्मच चीनी भी ले लिया है क्योंकि चीनी की जो मिठास होती है वो थोड़ा अलग होती है, तो इसमें बहुत ज़्यादा नहीं, हमें क्या करना है सिर्फ दो चम्मच चीनी लेना है। तो चलिए हम दो चम्मच छोटे चम्मच से यहाँ पे मैंने दो चम्मच चीनी ले लिया है। तो बस अब हमारी खीर बिल्कुल बन के रेडी हो चुकी है। तो आद्रा नक्षत्र में इसी तरीके से खीर हमारे बिहार में बनाया जाता है और सभी को, घर के सभी मेंबर को खिलाया जाता है जो कि शुभ है। तो आप भी इस नक्षत्र में इस तरीके से खीर बनाइए और लोगों को खिलाइए अपने घर के। और रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए। तो मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में। चलिए अब गर्मा गर्म खीर मैं सर्व कर लेती हूँ। ठंडे हो जाने पे इसका कलर थोड़ा और भी बदल जाएगा, लेकिन मुझे तो इंतज़ार नहीं हो, मैं गर्मा गर्म ही खाने चली। तो रेसिपी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा कि मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी। ये रही गर्मा गर्म डिलीशियस आद्रा नक्षत्र वाली खीर जो कि मैंने बहुत ही सिंपल प्रोसेस से बनाया है। तो मैं तो चली खाने, मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye.